नमस्कार दोष्तों, आज हम M.S.A.K.S.L. में work sheet को delete करने की shortcut की सीखने वाले हैं कुछ condition में हमें M.S.A.K.S.L. की work box से किसी work sheet को delete करना होता है तो work sheet को delete करने के लिए, हम एक shortcut की भी use कर सकते हैं shortcut की है alt e l, alt e l, आपको alt key को press करना है, e key को press करना है, और l को press करना है आप से MS Excel Confirmation लेता है कि आप Worksheet को डिलीट करना चाहते हैं या नहीं यदि आप Worksheet को डिलीट करेंगे तो वह पर्मानेंटली डिलीट हो जाती है या अंडू से उसे वापस नहीं लाया जा सकता है और एक्जम्पल हम डिलीट पर क्लिक करते हैं तो हमारी वह वर्मानेटली डिलीट हो गई है अब जिसे हम वापस नहीं ला सकते हैं तो MS Excel में वर्मानेटली डिलीट करने की सौटकट की है Alt E L इसी परकार की सांदार सौटकट की को सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें